स्वतंत्रता के पिचहत्तरवें वर्ष 2022 तक नगरीय निकाय क्षेत्र के समस्त पात्र हितग्राही परिवारों को सर्व सुविधा युक्त पक्के आवास उपलब्ध कराने के उद्देश्य से माननीय प्रधानमंत्री द्वारा जून 2015 में प्रधानमंत्री आवास योजना सबके लिए आवास मिशन 2022 का शुभारंभ किया गया। शहरी गरीबों को सर्व सुविधाएँ सभी मौसम में टिकने वाले पक्के आवास उपलब्ध। Pradhan Mantri Awas Yojana पीएमएवाई भारत सरकार की एक प्रमुख गरीबी हटाओ के लिए घरों के निर्माण और विकास की एक महत्वपूर्ण सरकारी योजना है। यह योजना 25 जून 2015 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा शुरू की गई थी। पीएमएवाई का मुख्य उद्देश्य गरीब और निम्न आय वाले लोगों को सुखद और स्वयं निर्मित आवास प्रदान करना है। सरकार ने इस योजना को तीन फ़ेज़ में विभाजित किया है। पहला पहला फ़ेज़ अप्रैल 2015 को शुरू किया गया था और जिसे मार्च 2017 में समाप्त कर दिया गया है। इसके अंतर्गत 100 से भी अधिक शहरों में घरों का निर्माण हुआ है। दूसरा फ़ेज़ दूसरा फ़ेज़ अप्रैल 2017 से शुरू हुआ है, जो मार्च 2019 में पूरा होगा। इसमें सरकार ने 200 से ज़्यादा शहरों में मकान बनाने का लक्ष्य रखा है। तीसरा फ़ेज़ अप्रैल 2019 में शुरू किया जाएगा और मार्च 2022 में समाप्त किया जाएगा, जिसमें बाकी बचे लक्ष्य को पूरा किया जाएगा। पीएमएवाई के तहत विभिन्न आवासीय योजनाएँ हैं, जैसे कि पीएमएवाई जी ग्रामीण। इस योजना के अंतर्गत ग्रामीण क्षेत्रों में गरीब लोगों को सस्ते आवासों की सामाजिक और आर्थिक मदद प्राप्त होती है। दूसरी पीएमएवाई यू शहरी। यह योजना शहरी क्षेत्रों में गरीब और निम्न आय वाले लोगों को सस्ते आवास प्रदान करने के लिए है। योजना के तहत आवास बनाने के लिए वित्तीय सहायता और वित्तीय सब्सिडी भी प्रदान की जाती है। प्राधिकृत योजनाओं में आवास बनाने के लिए योजनाओं की आवश्यकताओं और पात्रता मानदंडों के आधार पर लोग आवेदन कर सकते हैं। योजना का विवरण और आवश्यक जानकारी सरकार की आधिकारिक वेबसाइट और स्थानीय सरकारी कार्यालयों से प्राप्त की जा सकती है। पीएमएवाई जी योजना। लॉन्च। इसे ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा वर्ष 2022 तक सभी के लिए आवास के उद्देश्य को प्राप्त करने हेतु शुरू किया गया था। ज्ञात हो कि पूर्ववर्ती इंदिरा आवास योजना आईएवाई को 1 अप्रैल 2016 को प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के रूप में पुनर्गठित किया गया था।
शामिल मंत्रालय, ग्रामीण विकास मंत्रालय। उद्देश्य, मार्च 2022 के अंत तक सभी ग्रामीण परिवार जो बेघर हैं या कच्चे या जीर्ण शीर्ण घरों में रह रहे हैं, उनको बुनियादी सुविधाओं के साथ पक्का घर उपलब्ध कराना। जीवन व्यतीत कर रहे ग्रामीण परिवारों को आवासीय इकाइयों के निर्माण और मौजूदा अनुपयोगी कच्चे मकानों के उन्नयन में पूर्ण अनुदान के रूप में सहायता प्रदान करना। लाभार्थी, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति से संबंधित लोग, मुक्त बंधुआ मजदूर और गैर एस सी एस टी वर्ग, विधवा महिलाएँ, रक्षा कर्मियों के परिजन, पूर्व सैनिक तथा अर्धसैनिक बलों के सेवानिवृत्त सदस्य, विकलांग व्यक्ति तथा अल्पसंख्यक। लाभार्थियों का चयन। तीन चरणों के सत्यापन के माध्यम से सामाजिक आर्थिक जाति जनगणना 2011, ग्राम सभा और जियो टैगिंग। कॉस्ट शेयरिंग। यूनिट सहायता की लागत को केंद्र और राज्य सरकारों के बीच मैदानी क्षेत्रों में 60-40 के अनुपात में और उत्तर पूर्वी एवं पहाड़ी राज्यों के लिए 90-10 के अनुपात में साझा किया जाता है। उपलब्धियाँ। इसे 2.7 करोड़ घरों का निर्माण कार्य पूरा करने के लक्ष्य के साथ शुरू किया गया था। केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा बनाए गए डेटाबेस के अनुसार अब तक 1.8 करोड़ घरों का निर्माण किया जा चुका है। यह लक्ष्य का सड़सठ दशमलव सात दो प्रतिशत है। प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी पीएमएवाईयू लॉन्च 25 जून 2015 को Pradhan Mantri Awas Yojana शहरी पीएमएवाईयू का शुभारंभ किया गया, जिसका मुख्य उद्देश्य शहरी क्षेत्रों के लोगों को वर्ष 2022 तक आवास उपलब्ध कराना है। कार्यान्वयन आवास और शहरी मामलों का मंत्रालय। विशेषताएँ। यह शहर गरीबों, झुग्गीवासी सहित के बीच शहरी आवास की कमी को संबोधित करते हुए पात्र शहरी गरीबों के लिए पक्के घर सुनिश्चित करता है। इस मिशन में संपूर्ण नगरीय क्षेत्र शामिल है, जिसमें वैधानिक नगर, अधिसूचित नियोजन क्षेत्र, विकास प्राधिकरण, विशेष क्षेत्र विकास प्राधिकरण, औद्योगिक विकास प्राधिकरण या राज्य विधान के अंतर्गत कोई भी प्राधिकरण जिसे नगरीय नियोजन का कार्य सौंपा गया है। पीएमएवाईयू के अंतर्गत सभी घरों में शौचालय, पानी की आपूर्ति, बिजली और रसोई घर जैसी बुनियादी सुविधाएँ प्रदान की जाती हैं। यह योजना महिला सदस्य के नाम पर या संयुक्त नाम से घरों का स्वामित्व प्रदान कर महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देती है। विकलांग व्यक्तियों, वरिष्ठ नागरिकों, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अल्पसंख्यक, एकल महिलाओं, ट्रांसजेंडर और समाज के कमजोर वर्गों को इसमें प्राथमिकता दी जाती है। इस योजना के तहत मिलने वाली राशि और सब्सिडी राशि डायरेक्ट उम्मीदवार के बैंक खाते में आएगी, जो कि आधार कार्ड से लिंक होगा, जिससे कि उसे इसका संपूर्ण फायदा मिल सके।
प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत बनने वाले पक्के मकान 50 स्क्वायर मीटर लगभग 270 स्क्वायर फीट के होंगे, जो कि पहले से बढ़ा दिए गए हैं। पहले इनका आकार 20 स्क्वायर मीटर लगभग 215 स्क्वायर फीट तय किया गया था। इस योजना में लगने वाला खर्चा केंद्र सरकार और राज्य सरकार के द्वारा मिलकर किया जाएगा। मैदानी क्षेत्रों में इस शेयर की जाने वाली राशि का अनुपात 60-40 होगा। वहीं उत्तर पूर्व और हिमालय वाले तीन राज्यों, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में यह अनुपात नब्बे दस होगा। प्रधानमंत्री आवास योजना को स्वच्छ भारत योजना से भी जोड़ा गया है। इसके अंतर्गत बनने वाले शौचालयों के लिए स्वच्छ भारत योजना के तहत बारह हजार रुपए अलग से आवंटित किए जाएंगे। इस योजना के तहत यदि लाभार्थी चाहे तो सत्तर हजार रुपए का लोन भी ले सकता है, जो कि बिना ब्याज के होगा, जिसे किश्त रूप में पुनः भरना होगा, जो कि उसे विभिन्न फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट से अप्लाई करके लेना होगा। शहरी क्षेत्र में उम्मीदवार सत्तर हजार से अधिक का लोन ले सकता है, जो कि बहुत ही कम ब्याज दरों पर उपलब्ध होगा। Loan category LIG, HIG, MIG category के हिसाब से मिलेगी। लाभार्थी को संपूर्ण सुविधा जैसे टॉयलेट, पीने का पानी, बिजली, सफाई, खाना बनाने के लिए धुआं रहित ईंधन, सोशल और तरल अपशिष्टों से निपटने के लिए इस योजना को अन्य योजनाओं से जोड़ा भी गया है। Pradhan Mantri Awas Yojana को पहले इंदिरा आवास योजना के नाम से जाना जाता था। उपलब्धियां। इसकी शुरुआत 1.2 करोड़ घरों के निर्माण के लक्ष्य के साथ की गई थी। केंद्रीय शहरी विकास मंत्रालय के ताजा आंकड़ों के मुताबिक अब तक सिर्फ 60 लाख यूनिट का निर्माण ही पूर्ण हो पाया है। पात्रता। इस योजना हेतु भारत सरकार द्वारा निम्न पात्रता मापदंड तय किए गए हैं। आवेदक की उम्र 70 साल से कम हो। आवेदक या उसके परिवार के किसी सदस्य के नाम से कोई घर या फ्लैट न हो। आवेदक द्वारा घर खरीदने के लिए किसी भी प्रकार की सरकारी छूट न ली हो। घर का मालिकाना हक या तो महिला के नाम से हो या उस परिवार में केवल पुरुष हो। परिवार की अधिकतम वार्षिक आय 18 लाख से अधिक न हो। इसे आर्थिक रूप से चार अलग अलग भागों में बांटा गया है। ईडब्ल्यूएस या आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग, सालाना कुल आय तीन लाख रुपए से कम हो। एलआईजी या निम्न आय वर्ग, तीन लाख से छह लाख सालाना। एमआईजी या मध्यम आय वर्ग वन, छह लाख से बारह लाख सालाना। एमआईजी टू या मध्यम आय वर्ग टू, बारह लाख से अठारह लाख सालाना। घर के मरम्मत या सुधार हेतु सिर्फ ईडब्ल्यूएस या एलआईजी वर्ग के लिए है। आवश्यक दस्तावेज। दस्तावेज। इस योजना हेतु भारत सरकार द्वारा निम्न पात्रता मापदंड तय किए गए हैं। Aadhaar card, voter ID card, PAN card, जाति प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, आयु प्रमाण पत्र, ration card, mobile number, bank खाता नंबर, आधार कार्ड से link, passport size photograph. Pradhan Mantri Awas Yojana का उद्देश्य Pradhan Mantri Awas Yojana का मुख्य उद्देश्य गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले परिवारों को 2024 तक अपना घर बनाने में सक्षम बनाना है और Pradhan Mantri Awas Yojana के तहत वंचित गरीबों के लिए आवास प्रदान करना है, जिससे गरीब वर्ग के लोग भी अपने पक्के मकानों में खुशी से जीवन यापन कर सकें। इस योजना के तहत होम लोन पर कुछ सब्सिडी राशि प्रदान की जाती है, जिसे निम्न आय समूह एलआईजी, मध्यम आय समूह एमआईजी आदि को वितरित किया जाता है। PMAY housing for all के तहत आवास के लिए आवेदन करने के लिए आपको निम्न आय समूह एलआईजी या आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग ईडब्ल्यूएस से संबंधित होना चाहिए। ये कुछ नियम हैं जिनका पालन किया जाना चाहिए। इस योजना में अधिकतम ढाई लाख रुपए तक की सब्सिडी प्राप्त की जा सकती है।